तो my dear student, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए थर्ड सेमेस्टर के इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र के सिलेबस के बारे में और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। यानी जो आपकी बीए थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा आने वाले दिनों में होने वाली है और आपका सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र है, तो उसमें से कहाँ से प्रश्न बनेंगे, टॉपिक से कहाँ क्या होगा, कहाँ कहाँ से प्रश्न आएंगे आपकी परीक्षा में, आपको आज की इस वीडियो से यही जानकारी मिलने वाली। क्योंकि आप अर्थशास्त्र यानी कि बीए फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़े होंगे, सेकेंड में भी पढ़े होंगे, थर्ड में भी पढ़ेंगे। इसी तरह भाई सेकेंड फर्स्ट सेमेस्टर में अर्थशास्त्र का सिलेबस कुछ दूसरा रहा, उसमें क्वेश्चन दूसरे टाइप के आए। सेकेंड सेमेस्टर में अर्थशास्त्र का सिलेबस दूसरा था, टॉपिक्स दूसरे थे, क्वेश्चन दूसरे तरीके से आए। इसी तरह थर्ड सेमेस्टर में भी इकोनॉमिक्स में पूरा का पूरा सिलेबस अलग होगा और जो टॉपिक्स हैं वो भी अलग होंगे। क्या होगा ये पूरी जानकारी आपको बताने वाले हैं और जितने भी प्रश्न आएंगे वो आपके सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स से आएंगे जो मैं आपको आज बताने वाला हूँ। ठीक है, प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, बी ए सेकेंड ईयर यानी कि बी ए द्वितीय वर्ष है, सेमेस्टर आपका थर्ड यानी कि तृतीय सेमेस्टर है और सब्जेक्ट आपका इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र है। ठीक है, और प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम है हिस्ट्री ऑफ इकोनॉमिक्स थॉट यानी कि आर्थिक विचार का इतिहास। ठीक है, तो आर्थिक विचार का इतिहास का मतलब ये हुआ कि ध्यान से सुन लीजिए, फाइनेंस को लेकर, रुपये पैसे को लेकर, आर्थिक चीज़ों को लेकर, इकोनॉमिक्स, ठीक है, इकोनॉमिक को लेकर बहुत सारे जो आ, जो मतलब कि विचारक हैं, बहुत सारे जो विद्वान हैं, ठीक है, बहुत सारे जो प्रमुख वैज्ञानिक हैं, इनके क्या राय हैं, ठीक है, इकोनॉमिक्स को लेकर, वही आपको यहाँ पर पढ़ना होगा। तो ये पूरा पूरा जो सिलेबस है ये आठ यूनिट में डिवाइड है, यानी कि आठ टॉपिक्स में आठ आप टॉपिक्स बोलिए, यूनिट बोलिए, सिलेबस बोलिए, सब एक ही है। और ये पूरा का पूरा जो सिलेबस है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, ये इंग्लिश में है। आपको अच्छे समझा सके, आप अच्छे से समझ सके, इसलिए इस पूरे सिलेबस को मैंने हिंदी में कन्वर्ट कर रखा है। तो हम आपको हिंदी को ले चलते हैं। तो पहला जो यूनिट है वो है, ध्यान से सुनेंगे कि कौटिल्य के बारे में क्वेश्चन आएगा, Dada Bhai Naoroji, R C Dutt, B R Ambedkar और राम मनोहर लोहिया, गांधीवादी। ठीक है, यानी कि आपको बताना है अर्थशास्त्र को लेकर या फिर आर्थिक विचार क्या हैं दादा भाई नौरोजी के, कौटिल्य के, आर सी दत्त के, भीमराव अंबेडकर के और राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी, मतलब कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के, जो कि बहुत ही प्रमुख ये नाम है, और डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जो कि इनकी नाम से यूनिवर्सिटी भी चलती है। तो इनके क्या विचार हैं अर्थशास्त्र को लेकर, ठीक है, फाइनेंस चीज़ों को लेकर, वो आपको लिखना है। ठीक है, तो इन सभी में कोई भी प्रश्न आ सकता है कि दादा भाई नौरोजी के आर्थिक विचार बताइए। ठीक है, ओके, या फिर हो सकता है कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के आर्थिक विचार बताइए, ऐसा प्रश्न आ सकता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ से प्रश्न बनेंगे, ये आपके सिलेबस में है, अगर प्रश्न आएंगे तो इन्हीं से जुड़े आएंगे और कहीं से नहीं आएगा फर्स्ट यूनिट में। ठीक है, अब इसी तरह सेकेंड यूनिट है, सेकेंड यूनिट में पंडित दीनदयाल उपाध्याय और जे के मेहता और ए के सन और जे भगवती, यानी कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय के, जे के मेहता के और ए के सेन जी के क्या विचार हैं आर्थिक चीज़ों को लेकर, यानी कि आर्थिक विचार क्या है, फाइनेंस को एक किस प्रकार देखते हैं, आप कैसे फाइनेंस में अर्थ मतलब कि आपका जो फाइनेंशियल चीज़ वो कैसे स्ट्रॉन्ग हो सकता है, ठीक है, आप आर्थिक रूप से कैसे मजबूत हो सकते हैं, क्या गलतियाँ नहीं करनी चाहिए किसी चीज़ को स्टार्टअप करने में, बिजनेस करने में, भाई आर्थिक उसमें पैसा लगता ही है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के बारे में आपको लिखना है कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय ने आर्थिक विचार क्या बताए हैं कि पैसों को किस प्रकार यूटिलाइज करना चाहिए, पैसों को कहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहिए, पैसों का क्या पूरा मामला है, ये इनके शब्दों में आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, जो कि एक महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट टॉपिक से यहाँ से प्रश्न बनेंगे, ठीक है। यूनिट नंबर थर्ड में आ जाएंगे। यूनिट नंबर जो थर्ड है इसमें कहाँ से प्रश्न बनेंगे, ध्यान से सुन लीजिए ये भी। तो प्रारंभिक काल यानी कि शुरुआत के समय में, ठीक है, प्रारंभिक काल, आ, प्लेटो जो कि प्रमुख विद्वान है, अरस्तु भी प्रमुख विद्वान है, इनके आर्थिक विचार क्या हैं, प्रारंभिक काल में आर्थिक विचार क्या हैं प्लेटो और अरस्तु के, ठीक है, जो कि दोनों प्रमुख विद्वान और प्रमुख राजनीतिज्ञ और समाजशास्त्री हैं। तो इन्होंने आर्थिक विचार क्या बताए हैं कि पैसों यानी कि रुपये पैसा आर्थिक रूप से कैसे आप स्ट्रोंग रह सकते हैं, इनके विचार क्या हैं, इन्होंने किस प्रकार पेश किया वो आपको लिखना है। फिर न्याय के सिद्धांत यानी कि जस्टिस के जो सिस्टम होता है इसमें लागत और उचित कीमत, ठीक है, किसी चीज़ में लागत जो लगती है और किसी चीज़ में कोई प्रोडक्ट है या फिर कोई सर्विस है उसकी उचित कीमत, ठीक है। तो अगर किसी चीज़ में कोई बिजनेस शुरू करेंगे या फिर कोई सेवा देंगे तो उसमें पहले लागत लगेगी, ठीक है, यानी पहले आपका इन्वेस्ट होगा, फिर उसके लिए आप उचित कीमत भी चार्ज करेंगे। तो उसी के बारे में है लागत और उचित कीमत क्या है, इसके बारे में लिखना है। एक महत्वपूर्ण टॉपिक से भी है, लागत क्या है, उचित कीमत क्या, परिभाषा दीजिए, ऐसे प्रश्न देखने को मिल सकता है। यूनिट नंबर फोर्थ में आपको व्यापारिकता मतलब कि बिजनेस से संबंधित क्वेश्चन होंगे, व्यापार जो होते हैं, मुख्य विशेषताएं थॉमस मुन और फिजियोग्राफी, आपको इसमें ये बताना है कि व्यापारिकता के यानी कि व्यापार की मुख्य विशेषता क्या होती है और थॉमस मुन फिजियोकेसी के प्राकृतिक व्यवस्था क्या इन्होंने बताई है, कृषि की प्रधानता क्या होता है, कृषि की प्रधानता के बारे में आपको लिखना है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। सामाजिक वर्ग क्या होता है और झांकी अर्थव्यवस्था के बारे में लिखिए, ऐसा प्रश्न हो सकता है। और अगला है कि काराधान, काराधान क्या है और टारगोट बहुत कम आता है, पेटी लोक और ह्यूम के आर्थिक विचार आपको बताना है, यानी कि जो प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है पेटी और एक लॉक है, एक है ह्यूम, इनके आर्थिक यानी कि फाइनेंशियल थॉट क्या है, यानी कि इकोनॉमिक विचार, इकोनॉमिक थॉट क्या है, यानी कि आर्थिक विचारों के बारे में लिखना है, ठीक है। ये भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, ठीक है। और यहाँ पर लॉक, ह्यूम, ठीक है, ह्यूम और पेटी एक प्रमुख विद्वान है, ठीक है, इनके आर्थिक विचार क्या है ये आपको लिखना है, ठीक है, ओके। तो फोर्थ नंबर यूनिट से कुछ इस प्रकार के प्रश्न बनेंगे, ओके। ये है यहाँ से सिलेबस, ये आपका टॉपिक्स है, यहाँ से प्रश्न बनेंगे।
यूनिट नंबर फाइव में आपको शास्त्रीय काल में एडम स्मिथ, श्रम का विभाजन जो हुआ है, मूल्य का सिद्धांत, पूंजी संचय वितरण, व्यापार पर विचार, डेविड रिकार्डो और वितरण, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मतलब कि अंतर्राष्ट्रीय यानी कि जो एक देश से दूसरे देश में व्यापार होता है, जो बिजनेस होता है, ठीक है, उस पर थॉमस आर माल्थस और ग्लूटस के क्या सिद्धांत है आपको लिखना। मतलब कि अगर आप अंतर्राष्ट्रीय यानी कि इंटरनेशनल लेवल पे अपना बिजनेस करते हैं तो वहाँ पर थॉमस आर और थॉमस आर माल्थस और ग्लूटस के क्या सिद्धांत इन्होंने किस प्रकार बताया कि आप अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किस प्रकार कर सकते हैं और इनके क्या थॉट हैं इन विद्वानों को, वो आपको लिखना है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर, ठीक है। ये यहाँ पे प्रश्न बनेंगे। तो ये रहा यूनिट नंबर फाइव। अब आ जाएंगे यूनिट नंबर सिक्स की ओर। इसमें आपको जर्मन रोमांटिक्स और सोशलिस्ट सिस्मोंडी, कार्ल मार्क्स, डायनेमिक्स, सामाजिक परिवर्तन, मूल्य का श्रम सिद्धांत, अवशेष मूल्य, लाभ और पूंजीवाद संकट का सिद्धांत, जेबी से, ठीक है, जेबी से जेएस के आर्थिक विचार बताइए। मतलब कि यूनिट नंबर सिक्स में आपको प्रश्न जो देखने को मिल सकते हैं तो मैं आपको बता दे रहा हूँ। एक प्रमुख विद्वान है, यहाँ पे बन सकता है क्वेश्चन, कार्ल मार्क्स के आर्थिक विचार बताइए, सामाजिक परिवर्तन क्या है, मूल्यों का श्रम सिद्धांत क्या है, मूल्य का श्रम सिद्धांत क्या है, ठीक है, और लाभ क्या होता है, ठीक है, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। पूंजीवादी संकट का सिद्धांत बताइए, जेबी से और जीएस के अनुसार, ठीक है, आर्थिक विचार क्या है, ये आपको देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ टॉपिक्स है सिक्स नंबर यूनिट से जहाँ से प्रश्न बन सकेंगे। यूनिट नंबर सेवन में आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, ध्यान से सुनेंगे। इसमें एक महान सिंथेसाइजर के रूप में मार्शल, यानी कि एक महान सिंथेसाइजर के रूप में मार्शल जो एक प्रमुख, ठीक है, मार्शल एक प्रमुख विद्वान है, तो इनके अनुसार आर्थिक विचार बताइए, ठीक है, हो सकता आ जाए। और हो सकता आ जाए कि मूल्य निर्धारण में समय की भूमिका क्या है, आर्थिक तरीके क्या हैं, ठीक है, उपभोक्ता के अवशेष पर विचार किस प्रकार किए जा सकते हैं, ठीक है, लोच क्या है, ठीक है, ऐसा प्रश्न हो सकता है। प्रतिनिधि फर्म के बारे में क्वेश्चन हो सकता है। और एक और हो सकता है यहाँ पर क्वेश्चन जो कि मैं आपको बता दे रहा हूँ, लोच की परिभाषा बताइए, लोच की विशेषताएं बताइए, ठीक है, तो यहाँ से बन सकेंगे। और हालांकि ये नीचे वाला बहुत कम आता है तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। ये अर्ध किराया, पीको कल्याण संस्था, यहाँ पे क्वेश्चन बहुत कम बनते हैं, ठीक है। अब यूनिट नंबर एट में आ जाएंगे, जहाँ पर आपको सीमांतवादी, सीमांतवादी में आपको सीमांतवाद के अग्रदूत कौन कौन है उनके नाम बताना, प्लस उन अग्रदूतों ने क्या क्या सीमांतवाद के बारे में बताया वो आपको लिखना पड़ सकता है। और अगला है कि सीमांतवाद क्रांतवादी जो है जेवंस, वालारास और मेंजर, ठीक है, और बोहम बवार्क के अनुसार इनके समाजवादी क्रांति में इनका क्या योगदान है, सीमा सीमांतवादी क्रांति के बारे में इन्होंने किस प्रकार अपने विचार रखे हैं वो आपको बताना है, ठीक है। राष्ट्र पॉइंट है वो है कि वेक्सल और फिशर जो कि विद्वान है, विक स्ट्रीड और वीजर, इन विद्वानों के अनुसार आर्थिक विचार क्या हैं, ये आपको लिखना है, ठीक है। इनके आर्थिक विचारों का उल्लेख कीजिए, इनके आर्थिक विचारों को व्याख्या कीजिए, इनके आर्थिक विचारों के बारे में लिखिए। ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं। तो एक प्रमुख विद्वान है, इनसे जुड़े प्रश्न आएँगे, ठीक है। तो ये रहे पूरा का पूरा आठ यूनिट यानी कि आठ चैप्टर, इन्हीं आठ यूनिट चैप्टर से जुड़े ही प्रश्न पूछे जाएँगे, इससे बाहर का कुछ भी नहीं आएगा। विशेष करके जो जो मैंने आपको बताया इनको ज़रूर तैयार कर लेना है। बाकी एक ही बार वीडियो देखने से अच्छे से समझ में नहीं आएगा, कम से कम दो से तीन बार वीडियो देखिए तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। दो तीन बार वीडियो देखेंगे तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। और जो जो मैंने टॉपिक्स बताए हैं कि हाँ यहाँ से प्रश्न बनेंगे, ये प्रश्न को आपको तैयार कर लेना, उनको तो विशेष करके करना है, ठीक है। बाकी इन जो प्रश्नों का उत्तर है जो मैंने आपको टॉपिक्स बताए हैं, इनको आप इंटरनेट गूगल पे सर्च करके पढ़ सकते हैं। और बाकी जल्द ही हमारी क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो आएगी जिसमें क्वेश्चन भी होंगी, उसके नीचे उसका उत्तर होगा सभी प्रश्नों का, और साथ साथ में हम आपको पीडीएफ के तौर पे नोट्स भी देने वाले हैं, ठीक है। नोट्स पीडीएफ बना के आपको देंगे भी, ठीक है। तो ये पूरी जानकारी आपको मिलेगी आने वाले दिनों में, यानी कि क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ, नोट्स, एक्सप्लेनेशन वाली वीडियो। आज हमने सिर्फ आपको सिलेबस यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बताया कि सिलेबस है क्या और प्रश्न कहाँ कहाँ से किन चीज़ों से बनेंगे, कहाँ से बनेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो ज़रा से भी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और आपका अपना ही चैनल है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछिए, अगर कोई त्रुटि हुई है तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हैं। और मिलते हैं आपको एक और नए वीडियो के साथ। जय हिंद।